हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ परफेक्ट डोसा बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। और परफेक्ट डोसा बनाने के लिए हमें सबसे पहले परफेक्ट डोसा बैटर तैयार करना होगा। तो आज मैं कुछ स्पेशल टिप्स और टिप्स के साथ आपको बताऊंगी कि परफेक्ट डोसा बैटर कैसे तैयार किया जाता है। आइए तो सबसे पहले मैं यहाँ आपको दाल चावल भिगोने का नाप बताती हूँ। सब लोग तीन कटोरी चावल और एक कटोरी उड़द की दाल लेते हैं। मैं चार कटोरी चावल और एक कटोरी दाल का इस्तेमाल करती हूँ। इससे जो हमारा डोसा है वो सुपर क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो यहाँ पर मैंने ये चावल लिए हैं बासमती राइस, जो किनकी आते हैं छोटे वाले टुकड़े, उनका इस्तेमाल कर रही हूँ। ये मैंने चार कटोरी चावल इसमें एक बड़े बर्तन में डाले हैं और इसे फुल ऑफ वाटर से मैं फिल कर दूँगी ऊपर तक, पूरा ऊपर तक पानी भर दीजिए और ओवरनाइट पूरी रात हम इसको भीगने के लिए छोड़ देंगे। आइए अब यहाँ पर उड़द की धुली दाल का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये उड़द की धुली दाल है। जिस बर्तन के नाप से हमने चावल भिगोए थे उसी बर्तन के नाप से हम लोग दाल को भी भिगोएंगे। देखिए मैंने यहाँ पे सेम कटोरी का इस्तेमाल किया है। ये उड़द की धुली दाल है, इसको हम अलग से भिगोएंगे। हमें दाल चावल जो है वो एक साथ नहीं भिगोने होते, अलग-अलग बर्तन में भिगोने होते हैं। इसको भी पूरा पानी से भर देंगे और पूरी रात ओवरनाइट इसको भी हम लोग सोक करके रख देंगे। आइए इसे ढक देते हैं और पूरी रात भीगने के लिए छोड़ दिए। पूरी रात भीगने के बाद हमने ये दाल चावल अच्छे से तीन चार पानी से धो लिए थे। उसके बाद में इन दोनों को मिक्स किया था। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के लिए यहाँ पे मैंने सबसे बड़ा वाला मिक्सी का जार होता है उसका यूज़ किया है और तीन से चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर ये दाल चावल डाले हैं और एक बड़ा चम्मच जो है पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आइए हम इसे पीस के तैयार कर लेते हैं। इसमें जो पीसने का हमें बस यही ध्यान रखना होता है कि हमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना होता है, नहीं तो जो हमारा बैटर है वो पतला हो जाएगा, फिर हमारा डोसा सही से नहीं बनेगा। हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। अब मैं फिर से एक बार यहाँ पर एक चम्मच पानी और डालूंगी, एक टेबल स्पून, और फिर से इसे एक मिनट के लिए चलाऊंगी और चेक करूंगी कि हमारा बैटर किस कंसिस्टेंसी में आया है। ये देखिए अभी भी जो बैटर है आपको थोड़ा मोटा नज़र आ रहा है, दानेदार, इसलिए एक चम्मच पानी का इस्तेमाल और करेंगे। अभी मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखाऊंगी इसकी कि हमें कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी। ये हमारा बैटर जो है पिस चुका है। आइए इसे खाली कर लेते हैं। देखिए जब हम इसे ऊपर से गिराते हैं तो ये ब्रेक नहीं होना चाहिए बीच में से और एकदम महीन पीस के तैयार होना चाहिए, नहीं ज़्यादा गाढ़ा नहीं ज़्यादा पतला। आइए और पीस लेते हैं। इसमें हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जो हमारा जार है वो ऊपर तक नहीं भरना है। और ये हमने दूसरा बैच भी पीसने के लिए डाल दिया है। ये देखिए ये भी पीस के तैयार है। ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है डोसा बनाने के लिए, इससे आपका डोसा एकदम क्रिस्पी बनेगा। बाकी सारा जो है हम पीस के तैयार करा लेते हैं। ये देखिए मैंने सारा जो बैटर है बना के तैयार कर लिया है। एक बात का और ध्यान रखें कि मिक्सी को आप रुक रुक के चलाएं ताकि उस पर ज़्यादा लोड ना पड़े।
ये देखिए, ये जो मैंने ये बैटर को ओवरनाइट फर्मेंट करने के लिए रख दिया था। देखिए कितना अच्छा खमीर उठा है, आपको फोमी दिख रहा होगा ये। रात को मुझे इसे दो बर्तन में खाली करना पड़ा था क्योंकि बहुत ज़्यादा खमीर उठने लग गया था। तो ये आप देख सकते हैं, ये थिक भी हो चुका है, गाढ़ा भी, और ये आपको फोमी दिख रहा होगा एकदम। तो इसका मत यही पहचान है कि बहुत अच्छे से खमीर उठा है। इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया था, मतलब चम्मच से एक दो बार ऐसे घुमा लिया था और ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इसमें मैंने पानी वगैरह कुछ भी नहीं मिलाया है। आइए अब डोसा बनाते हैं। उसके लिए इसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे और अंदर एक चम्मच नमक डाल देंगे। नमक डाल के इसे वापस से एक बार अच्छे से घुमा के मिक्स कर लीजिए। इसी के साथ मैं आज आपको डोसा आयरन के तवे पे बनाना बताऊंगी। ये आयरन का तवा है, इसको मैंने गरम कर लिया है और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी का छींटा दे देंगे। पानी का छींटा लगाने से जो हमारा तवे का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है, कम हो जाता है और उससे डोसा बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। प्याज को मैंने लिया है, आधा काटा है और इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको हम अच्छे से तवे पे रगड़ देंगे। इससे हमारा डोसा चिपकेगा नहीं। फिर इसे एक साफ़ कपड़े से पोंछ लेंगे और अब हम इसके ऊपर डोसा फैलाएंगे। डोसा फैलाने का एक तरीका है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इससे आपका डोसा एकदम पतला बन के तैयार होगा। ये मैंने बैटर डाला है, मेरा तवा काफ़ी बड़ा है इसलिए मैं दो चम्मच बैटर डाल रही हूँ। अगर आपका छोटा हो तो आप उस हिसाब से डालें। इसको चम्मच को बीच में से हल्का सा दबा के आगे की तरफ डोसे को बढ़ाएं, बैटर को आगे की तरफ फैलाएं। इससे आपका जो डोसा है वो चम्मच के साथ वापस नहीं आएगा और परफेक्ट डोसा पतला क्रिस्पी बनके तैयार होगा। देखिए कितना जल्दी से डोसा फैल गया है। आइए अब इसको हम थोड़ा सा पलटे की सहायता से यूनिफॉर्मली स्प्रेड कर देंगे चारों तरफ, ताकि बीच में से ये जो मोटा मोटा है ये अच्छे से बैटर फैल जाए चारों तरफ और आपका डोसा पतला और क्रिस्पी बनके तैयार हो। ऑयल, बटर, घी आप जो भी खाना पसंद करते हैं डोसे पे लगाएं। इस पे थोड़ा बटर और घी अच्छे से लगाना पड़ता है क्योंकि ये आयरन का तवा है, तो ऑयल, बटर, घी जो भी आप इस्तेमाल करें उसे थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में लगाएं। इसी से आपका डोसा जो है वो क्रिस्पी बन के तैयार होगा। इसे यहाँ पर एक बात का और ध्यान रहे, जो हमारी फ्लेम है वो फुल है। डोसा हमेशा फुल फ्लेम पे ही बनता है। आलू का मसाला फैला लीजिए और इसे दो से तीन मिनट के लिए फुल फ्लेम पे सिकने दीजिए। आपको ऊपर अपने आप से इस पर ये देखिए इस तरह के क्रैक्स और सिकने के निशान नज़र आने लग जाएंगे। इससे पता चल जाएगा कि आपका डोसा देखिए कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। आगे मैं वीडियो में आपके साथ सांभर और आलू के मसाला और नारियल की चटनी की रेसिपी भी शेयर करूंगी। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बन के तैयार हुई।